Why Turkish Invaders won और वाई राजपूत राजपूत्स फेल्ड। तो उसमें पहला कारण था एकता का अभाव। राजपूत राजाओं में एकता का बहुत अभाव था। ऐसे देखो, चौहान जयचंद की पुत्री को उठा ले रहे हैं, ठीक है, गुर्जर प्रतिहार जो आपस में लड़ रहे हैं ना, तोमर को चौहानों ने हरा दिया, गुर्जर प्रतिहार को राष्ट्रकूटों ने हरा दिया, चालुक्य को पल्लवों ने हरा, सब आपस में लड़ रहे हैं, बिखरे बिखरे से हैं। और छत्तीस राजपूत हुआ करते थे, thirty six Rajput clans in northern India. और तुर्कों के आक्रमण के समय भारत, उत्तरी भारत या कहें पूरा भारत सैकड़ों टुकड़ों में विभाजित था और सभी एक दूसरे के ऊपर आक्रमण करने के लिए बेताब थे, साम्राज्य फैलाने के लिए। तो एकता का अभाव था, इस कारण से राजपूत कमज़ोर पड़े। और वो धीरे धीरे करके देखो, ये ऐसा नहीं कि एक बार में सब जीत दिए, इधर आए तो इनको हरा दिया, जीत नहीं पाए इनसे, तो कहे धीरे धीरे इधर बढ़े, फिर इधर बढ़े, इधर बढ़े, धीरे धीरे, और सारा एक शासन होता, प्रशासन होता तो मजबूत होते हैं और हरा ना पाते मोहम्मद गोरी ना।
जी।
तो एकता का भाव। दूसरा, पुरानी युद्ध प्रणाली। भारत में लड़ाई कर रहे हैं जो राजपूत हैं वो हाथी में बैठ के लड़ाई करेंगे, उनके युद्ध जो शस्त्र हैं, अस्त्र हैं, टूल्स एंड वेपन्स, वो पुराने प्रणाली के। तुर्कों का तीरंदाजी जो है, धनुष बाण चलाने की कला, वो ज़्यादा अच्छी थी, तलवारबाजी कला ज़्यादा अच्छी थी उनकी अपेक्षा। ऐसा माना जाता है, कुछ लोग कहते हैं नहीं ऐसा नहीं है, इतिहास में बहुत ज़्यादा विवाद भी होते हैं कि ऐसा नहीं है वैसा नहीं है, लेकिन हारे हैं तो हम कुछ भी मतलब इतिहासकार कुछ भी उसमें निष्कर्ष बताते हैं अध्ययन करने के बाद। तो ये बताते हैं कि पुरानी युद्ध प्रणाली थी और तुर्कों की तीरंदाजी बड़ी अच्छी थी और वो घोड़ों पे सवार होकर के लड़ाई करते थे। घोड़े तेज फुर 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 दौड़ते हैं, हाथी धीरे धीरे करेगा, मतलब बैलेंस नहीं बन पाएगा ना।
जी।
घोड़े पे हैं, दूर से खट्ट से मार दे, तीर से ख़त्म, वो हाथी पे हैं। तो टेक्निकल दिक्कत है, इस कारण से राजपूत हारे, तुर्क जीते। फिर भारतीय समाज में छुआछूत, ईंच ऊंच नीच, इसका बोलबाला था, जो कि हमने देखा अलबरूनी ने अपने पुस्तक किताबुल हिंद या तहकीक हिंद में इसका वर्णन किया। म्लेच्छ, ऊंच नीच, जाति व्यवस्था, ये सब थे, इस कारण से भी हम लोग आपस में ही जकड़े हुए थे, इस कारण से डेवलप नहीं कर पाए।
अगला रीज़न ये है तुर्कों की जीतने का कि भारतीय राजपूत शासक जो है अपने बॉर्डर्स को सिक्योर नहीं कर पाए। ठीक है, अपने बॉर्डर्स को सिक्योर नहीं, बाद में सल्तनत लोग आए तो अपना जहाँ बॉर्डर्स लगता था उसको मजबूत करने का प्रयास करते थे। आगे हम सल्तनत काल में देखेंगे कि जहाँ लगे कि नहीं यहाँ से आक्रमण हो सकता है तो वहाँ पे जो है विशेष प्रकार की सेनाएं, अधिकारी को डिप्लॉय करते थे, लेकिन इनमें ऐसा अभाव रहा। तुर्कों के जीतने का एक बहुत बड़ा कारण प्रेरणा था, प्रेरणा, मोटिवेशन। मोटिवेशन किस बात का? बहुत सारा धन मिलेगा, बहुत सारा लूटपाट करेंगे और उससे भी बड़ा अपने धर्म का प्रसार करेंगे।
प्रसार करेंगे।